हाँ जी दोस्तों, क्या हाल है, क्या हाल है? I hope you are all doing well sir. आज मैं शुरू करने जा रहा हूं एक अमेजिंग नया सीरीज जिसको हम कहेंगे one step forward, because November 22 का एग्जाम पास आ रहा है और आप लोगों को अपने प्रिपरेशन में रोज एक स्टेप आगे बढ़ना है और आप लोगों को नई चीजें सीखनी है। तो आप लोगों के जितने भी सारे क्वेश्चंस मेरे टेलीग्राम पे, यूट्यूब के कमेंट्स पे आते हैं, वो सारे कोलेट करके जो भी मेरे को हर दिन या हर दो दिन में मैं एक वीडियो लाने की कोशिश करूंगा जिसमें आपके एक पेन पॉइंट को मैं आंसर करके जाऊंगा ताकि उससे आपका बेनिफिट हो। अब जैसे कि आज का सवाल हमारा है सर, जो सबसे पहला सवाल है वो है कि how to study when you don't feel like studying. और ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये बहुत लोगों को समझ नहीं आता कि ये प्रैक्टिकली हो क्या रहा है मेरे साथ। इस वीडियो में मैं आपको फटाफट बहुत सारी बातें बताने वाला हूं, जो आपको 100 बातें बताऊंगा उसमें से आपको शायद 2 या 3 बातें काम आएगी, लेकिन वो 2-3 बातें की ही आपको जरूरत है। आपको बाकी शायद 90 बातें पता होगी, पर उसके लिए आपको सुनना पड़ेगा क्या आपको पता है क्या नहीं पता है। अब सर सबसे पहला सवाल ये, स्टूडेंट्स पढ़ते नहीं है, ठीक है, और उनका ये रहता है क्यों नहीं पढ़ रहे हो, तो वो कहते हैं कि बस मन नहीं कर रहा है। And that is a very genuine problem, okay, that happens with everyone, you have to understand you are not alone, that happens with everyone. But sir एक बात बताऊं क्या, मन करने पे तो पूरी दुनिया पढ़ लेती है ना, हम मेहनत किस चीज को बोलते हैं? मेहनत तो वो होती है ना जो हम बिना मन के पढ़ाई कर रहे हैं। ऐसा थोड़ी है कि मेरा CA Final 5 महीना, अरे क्या मस्त मन किया और मैंने मस्त आराम आराम से पढ़ा, आराम से एग्जाम लिख दिया, पास हो गया। अरे प्रॉब्लम तो वही है ना कि जब तुम्हारा मन नहीं कर रहा है तो उस समय पढ़ाई करना। तो सर देखो, मन बनाने के लिए ना आपको सबसे पहले समझना पड़ेगा what is the exact reason why are you not studying, right? It is very important to understand the reason. You don't have to tell it to anyone, you just have to understand yourself. Then there can be multiple reasons. जैसे कि अगर आप सुबह से शाम तक पढ़ाई कर रहे हो और शाम को आपकी इच्छा नहीं हो रही है, इसका मतलब शायद ये हो सकता है आपकी दिन की कैपेसिटी एग्जॉस्ट हो गई है। दूसरा, अगर आपका may'22 में अनफॉर्चुनेटली अटेम्प्ट लग गया तो आप अभी तक मेंटली प्रिपेयर नहीं हो पाए हो, यार वापस कैसे पढ़ूं, वही वही चीजें, इतनी मेहनत कर ली फिर से कैसे पढ़ूं। तीसरा, या तो आप बिना टारगेट के बैठते हो, आप सुबह उठ जाते हो और कहते हो आज एफआर पढ़ूंगा, या फिर आप कहते हो, अ, law पढ़ूंगा और आपको नहीं पता क्या पढ़ना है, आपको नहीं पता law में मेरे को कितना खत्म करना है, क्या करना है, वो आपको नहीं पता। तो then you don't get that aggressiveness to have a to meet something, to achieve something, so that makes you a little lazy, right. और लास्ट होता है सर डर, ठीक है। आप लोग ना कभी-कभी बहुत ज्यादा पैनिक कर जाते हो ना, तो जब आप छोड़ देते हो पढ़ाई कि मैं नहीं पढ़ूंगा, मेरा मन नहीं कर रहा है, तब आपका थोड़ा ना डर, डर रहता है, लेकिन आप वो कंफर्ट जोन में आ जाते हो अपने कि मैं पढ़ ही नहीं रहा हूं इसलिए मैं फेल होऊंगा, शायद मैं पढ़ता तो पास हो जाता, उस तरह की चीजें आने लग जाती है। तो सर आपको या तो एग्जाम से डर लग रहा है या फिर सर एब्सोल्युटली कोई भी कारण हो सकता है मन नहीं लगने का। बट देखो, कारण इवैल्यूएट कर लिया, रीजन समझ गए, बट इससे काम नहीं चलेगा। अब आपको समझना पड़ेगा क्या चीजें कर सकते हो आप। मैं बहुत सारी चीजें आपको बताने वाला हूं, एक एक करके सुन लो। सबसे पहले सर ग्रुप स्टडी कर सकते हो। ग्रुप स्टडी मतलब आपके ना ऐसा, there has been times where I have called my friends and I have told them कि यार पढ़ाई नहीं हो रही है, प्लीज थोड़ी हेल्प कर दे। तो वो क्या करते हैं फिर वो अपने जो शेड्यूल्स है ना वो हम पे डालते हैं कि देख मैं कल से law करने वाला हूं तो मेरे साथ law कर ले। तो उस तरह का जब शेड्यूल तुम पे कोई डाले तो तुम्हारा एक बैठ जाता है पढ़ाई करने का, तुम उनके साथ चार पांच दिन दस दिन पढ़ लो जब तक तुमको जमा, और उसके बाद जब उनको या तुमको नहीं जमा, तुमको कुछ और पढ़ना है, तुम्हारा कोई और वीकनेस है, तो तुम बोलो कि भाई तू पढ़ ले मैं पढ़ लेता हूं। तो it is always okay to ask for help, reach out to your friend who is studying along with you and ask them for help, ठीक है। और ऐसा ना रैंडमली मैंने टेलीग्राम पे बहुत लोगों को देखा है क्या तुमको साथ में पढ़ना है, अरे ऐसे नहीं होता यार, जब तक तुम उस बंदे को जानते नहीं हो, वो तुमको जानता नहीं है, कैसे तुम पढ़ लोगे साथ में। पर this is one thing that you can do. Second, back calculation करो सर। थोड़ा सा ना डर अगर नहीं है तो डर बनाना चा-, बनाने की कोशिश करो कि आप लोगों को एक बार एग्जाम से लेकर के बैक कैलकुलेट करके देखो कि लास्ट रिवीजन कितना दिन लगेगा, फर्स्ट रिवीजन कितना दिन लगेगा, मॉक टेस्ट कितना दिन लगेगा, और आपके पास अब कितना दिन बचा है एक बार पढ़ाई करके खत्म करने में। तब आपको समझ आएगा कि मैं एकदम डेडलाइन पे हूं, और डेडलाइन पे जब आप खेलते हो ना तो हम एज अ स्टूडेंट डेडलाइन पे ज्यादा अच्छा परफॉर्म करते हैं। तीसरा sir, study with me sessions है। मैं यूट्यूब पे रोज शाम को साढ़े पांच से साढ़े नौ कोशिश करता हूं लाइव रहने की। मैं कोशिश करूंगा मैं एक इक्कीस ट्वेंटी वन डेज का सेशन अनाउंस कर दूं ताकि शाम को साढ़े पांच से साढ़े नौ आपको आदत पड़ जाए और फिर मैं अपना काम करने लग जाऊं। तो साढ़े पांच से साढ़े नौ रोज शाम को मैं बैठ करके आप लोगों के साथ पढ़ाई करता हूं। उसमें बहुत लोग आते हैं, उससे लोगों की पढ़ाई हो जाती है। अगर वो जमे तो वो ट्राई कर लो। सर उसके अलावा कुछ चीजें और ध्यान रखो जो आपको हेल्प कर सकती है। सबसे पहला, स्टार्ट स्मॉल, मतलब आप अपना टारगेट्स बहुत लिमिटेड लो, छोटे छोटे सेशंस में पढ़ो। अगर आपसे तीन चार घंटे का आपको एक साथ स्ट्रेच मारने की जरूरत ही नहीं है, अगर आपसे पहले पढ़ाई नहीं हो रही थी, आप तीस मिनट का एक घंटे का सेशन करो। आप सुबह एक घंटा दो घंटा कर लो, दोपहर को एक घंटा दो घंटा, शाम को एक घंटा दो घंटा, इस तरीके से somehow figure out what is the optimum limit of the session time, आप कितनी देर का सेशन करना चाहते हो। उसके अलावा सर सब्जेक्ट, शुरू में पेस बनाने के लिए, फ्लो बनाने के लिए सब्जेक्ट्स ऐसे पिक करो जो आपके चॉइस के हैं। अगर आप कोई ऐसा सब्जेक्ट कर रहे हो जिसमें आप वीक हो पर आपका मन नहीं लग रहा है उसमें, तो अभी नहीं कर पाओगे उसको। You should take subjects which you are not very weak at और which you like doing. For example personally I like doing SFM, मेरे को एसएफएम बहुत पसंद था, तो मैं पूरा दिन भर थियरी करता था और शाम को जब भी फ्री मिलता था माइंड रिफ्रेश करने के लिए I used to do SFM. उसके अलावा सर टारगेट्स लेना जितना इंपॉर्टेंट है उतना ही कभी-कभी इंपॉर्टेंट होता है टारगेट्स नहीं लेना। क्या बोल रहे हो सर सुबह सुबह? <laughs> अरे नहीं सुनो, मैं क्या बोल रहा हूं कि क्या होता है कभी-कभी ना लोग टारगेट्स के हिसाब से नहीं काम कर सकते, वो अचीव तो करते नहीं है और उल्टा प्रेशर बहुत लेने लग जाते हैं। तो वो प्रेशर अगर इतना आ रहा है ना कि आप उसको मैनेज नहीं कर पा रहे हो, तो might as well drop taking targets, you don't need targets. अगर आपके पास टारगेट्स है वो मीट नहीं हो रहा है, उससे आप डीमोटिवेट हो रहे हो, तो टारगेट्स छोड़ दो। बस यही सोचो आज मैं law पढ़ूंगा, आराम से पढ़ूंगा, बस यही है कि हर सेकेंड को हर मिनट को यूटिलाइज करूंगा मैं। ऐसा नहीं होना चाहिए कि मैं टारगेट ले रखा हूं और मैं पढ़ाई नहीं कर रहा हूं। आपको every second has to be utilise very judiciously. उसके अलावा सर आप कभी मटेरियल चेंज करने का भी कोशिश कर सकते हो अगर कोई स्पेसिफिक सब्जेक्ट में नहीं जम रहा है। कभी-कभी कैसा होता है अगर हमने अपने मटेरियल में बहुत ज्यादा मार्किंग कर ली है, ये मैं उन लोगों के लिए बोल रहा हूं जिनका जनरली अटेम्प्ट लगा है। अगर आप लोगों ने अपने पुराने मटेरियल में बहुत ज्यादा मार्किंग कर ली है, गोद लिया था, स्टिकी नोट्स लगा लिए, अब ऐसा लग रहा है देख के वही लग रहा है यार सब कुछ पढ़ा था, सब कुछ पढ़ा था, पर तो उसी सब्जेक्ट का या किसी और सब्जेक्ट का किसी और ऑथर का चाहिए, तो आप क्या करो नया मटीरियल मंगवा लो और उस नया मटीरियल से पढ़ने लग जाओ और पुराने मटीरियल से इसमें कॉपी पेस्ट करने लग जाओ। इससे क्या होगा, आपको एक टास्क इन हैंड भी दिखेगा और उसके साथ साथ पढ़ाई भी होती जाएगी। सर टाइमिंग चेंज करके देखो, अगर आप रात को जल्दी सोते हो, सुबह जल्दी उठते हो, तो शायद आप रात को लेट सो करके सुबह लेट उठना शु-, शुरू करो। या अगर जो बहुत लाइकली है कि आप लेट सोते हो एकदम और सुबह लेट उठते हो, तो आप एक बार कोशिश करो सुबह 5 बजे 6 बजे उठने की, क्योंकि जब आप इतनी मेहनत से सुबह 6 बजे उठते हो ना दोस्त, तो एक एक सेकंड कीमती लगने लगता है। फिर लगता है भाई उठाओ तो पढ़ूँगा, उठ के कपिल शर्मा शो तो देखना नहीं है मैंने, तो आप उस समय पढ़ने लग जाते हो, ठीक है। और दोस्तों देखो, ये बहुत कॉमन है, पर मेरा एक ही रिक्वेस्ट है, यही चीजें तो है सीए का खेल, यही चीजें तो मैनेज करनी होती है सीए में। पढ़ाई हर कोई कर लेता है यार, these are the things that you have to manage. तो please get started before it's too late. Please मत वेट करो कि कब आप पे ओवरबर्डन हो जाएँगी वो चीजें और कब आप पे प्रेशर बनाने लग जाएगी। अभी टाइम है, अभी there is good amount of time to change anything, to turn around anything. Just get started and stop saying, stop repeating that I don't feel like studying. Just start saying कि मेरे को बहुत मन कर रहा है पढ़ाई का, पढ़ेंगे। 100 बार झूठ बोलोगे ना, जब 101 बार बोलोगे ना, दिल से निकलेगा और सच में निकलेगा, ठीक है। तो उसके लिए वो कहते हैं ना, fake it till you make it, that you have to do. Okay guys, for the next video आप लोगों के क्या क्वेश्चन नंबर 2 होगा इस सीरीज का, मेरे को कमेंट पे बताओ, ताकि जिसमें भी बहुत ज्यादा लोगों को तकलीफ हो रही है उस क्वेश्चन को उठा करके अपन फटाफट फटाफट वीडियो बना देंगे, आपका काम हो जाएगा। Until then, see you, have a productive day. और कमेंट जरूर कर लेना अपने लिए और मेरे लिए प्लीज लाइक कर देना, आपका अप्रिसिएशन मेरा मोटिवेशन है। और सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो के बारे में पता तो चले, है ना। Until then guys, thank you, see you, bye bye.